Hello everyone, welcome to Study Tube. बढ़ेंगे इस सीरीज में और करेंगे इस वीडियो में इस सीरीज का सेट नंबर 90। ये इस पूरे सीरीज का सेट नंबर 90 है और Light चैप्टर का ये पार्ट 12 है। इस सीरीज के अंदर आने वाले हर वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए ये टेलीग्राम चैनल का आईडी है। आप इस आईडी के माध्यम से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। क्यूआर कोड को स्कैन करके भी टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो अगर आप पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हो तो। Light चैप्टर का ये पार्ट 12 है और पूरे सीरीज का सेट नंबर 90 है और इस सेट का पहला क्वेश्चन है, श्वेत प्रकाश में कुल कितने रंग होते हैं? श्वेत प्रकाश में कुल सात रंग होते हैं। जब श्वेत प्रकाश का प्रिज्म से अपवर्तन होता है तो यह अपनी अवयवी वर्णों में यानी कि अवयवी रंगों में विभाजित हो जाता है। इस घटना को डैश कहते हैं। वर्ण का मतलब रंग होता है। जब श्वेत प्रकाश को प्रिज्म से गुजारा जाता है, जब प्रिज्म से अपवर्तन होता है तो ये अपने सात अवयवी वर्णों में विभाजित हो जाता है। इस घटना को डैश कहते हैं। इस घटना को विक्षेपण कहते हैं। प्रकाश का विक्षेपण बोल दो या फिर प्रकाश का वर्ण विक्षेपण बोल दो। यहां पर आप देख सकते हो व्हाइट Light का जब इस प्रकार से प्रिज्म से अपवर्तन होता है तो व्हाइट Light में सात रंग के प्रकाश होते हैं। देखो सात रंग के प्रकाश यहां पर मिल जाते हैं। इस घटना को हम लोग बोलते हैं प्रकाश का वर्ण विक्षेपण या फिर सिंपली हम लोग प्रकाश का विक्षेपण ही बोल देते हैं, डिस्पर्शन। और ये जो यहाँ पर बैंड मिलता है सात रंगों का, इसे हम लोग स्पेक्ट्रम बोलते हैं। श्वेत प्रकाश का प्रिज्म से अपवर्तन के बाद सात रंगों की बैंड यानी कि पट्टी प्राप्त होता है। वर्णों के इस बैंड को डैश कहते हैं। इस सात रंग के पट्टी के बारे में बात की जा रही है, इसे हम लोग स्पेक्ट्रम कहते हैं। ए हमारा आंसर। श्वेत प्रकाश प्रिज्म द्वारा इसके सात अवयवी वर्णों में विक्षेपित हो जाता है। हमें ये वर्ण प्राप्त होते हैं क्योंकि अब यहाँ पर जो व्हाइट Light हम गुजारते हैं प्रिज्म से, तो ये सात रंगों में जो टूट जाता है व्हाइट Light, ऐसा क्यों होता है, यही इस सवाल में पूछा गया है। पहला विकल्प है प्रकाश के विभिन्न वर्ण आपतित किरण के सापेक्ष अलग अलग कोणों पर झुकते हैं। सही है ये। जो व्हाइट Light में सात रंग के प्रकाश है, ये सातों रंग जो है प्रिज्म से अपवर्तन के बाद अलग अलग कोण पर झुकते हैं। प्रकाश के विभिन्न वर्ण के लिए प्रिज्म का अपवर्तनांक भिन्न होता है। देखिए ये जो प्रिज्म है इसका अपवर्तनांक अलग अलग रंग के प्रकाश के लिए अलग अलग होगा। किसी भी माध्यम का, सिर्फ इसी माध्यम का नहीं, किसी भी माध्यम का जो अपवर्तनांक होता है ना, वो प्रकाश के तरंगदैर्ध्य पर निर्भर करता है। आप यहाँ पर ये याद कर सकते हो, जो तरंगदैर्ध्य है, जो लैम्डा है और जो प्रकाश का जो अपवर्तनांक है, इसमें उल्टा रिलेशन होता है। इस दोनों में क्या है कि उल्टा रिलेशन होता है। जिस प्रकाश का तरंगदैर्ध्य ज़्यादा होगा उसके लिए माध्यम का अपवर्तनांक कम होगा, जिस प्रकाश का तरंगदैर्ध्य कम होगा उसके लिए माध्यम का अपवर्तनांक ज़्यादा होगा।
तो ये आप याद रख सकते हो, किसी भी माध्यम का जो अपवर्तनांक होता है वो प्रकाश के तरंगदैर्ध्य पर निर्भर करता है। तो अलग अलग रंग के प्रकाश के लिए ये जो प्रिज्म है, कांच का जो प्रिज्म है, इसका अपवर्तनांक अलग अलग होगा। अलग अलग अपवर्तनांक होगा तो अलग अलग कोण पर जो है प्रकाश झुकेगा और माध्यम में यानी कि इस प्रिज्म में प्रकाश की चाल भी जो है अलग अलग रंग के प्रकाश की चाल भी जो है अलग अलग होगी। तो ये भी सही है, ये भी सही है। प्रकाश के विभिन्न वर्ण की चाल प्रिज्म में भिन्न होती है, तो ये भी सही है। उपर्युक्त सभी, जब आपसे एग्जाम में सवाल पूछा जाएगा तो इनमें से कोई भी एक कारण आपको मिल सकता है। ये तो मैंने खुद से फ्रेम किया हुआ है, तो ये सारे कारण मैंने यहाँ पर डाल दिए हैं और डी ऑप्शन मैंने उपर्युक्त सभी बना दिया है। लेकिन जब आपसे सवाल पूछा जाएगा एग्जाम में तो इनमें से कोई भी एक कारण आपको दिया जा सकता है, जो दिख जाएगा इनमें से वही हमारा आंसर हो जाएगा। या तो ये कारण हो सकता है कि भाई आपतित किरण के सापेक्ष अलग अलग कोण पर झुकते हैं अलग अलग रंग के प्रकाश। दूसरा आपको ये दिया जा सकता है कि अलग अलग रंग के प्रकाश के लिए प्रिज्म का अपवर्तनांक अलग अलग होता है। या फिर तीसरा ये हो सकता है कि अलग अलग रंग के प्रकाश की चाल जो है प्रिज्म में अलग अलग होती है। कोई सा भी आपको दिया जा सकता है। ये रिलेशन आपको ध्यान में रखना है। माध्यम का जो अपवर्तनांक है वो प्रकाश के तरंगदैर्ध्य पर निर्भर करता है। कांच के प्रिज्म से होकर गुजरने पर डैश प्रकाश सबसे कम झुकता है, या फिर बोल देगा मुड़ता है या विचलित होता है, बात एक ही है, और डैश प्रकाश सबसे अधिक झुकता है। देखिए ये आपको ध्यान में रखना है। ये है VIBGYOR, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red. जब हम बैंगनी से लाल की तरफ जाएंगे तो तरंगदैर्ध्य बढ़ेगा और उस रंग के प्रकाश के लिए माध्यम का अपवर्तनांक घटता चला जाएगा। यानी जैसे जैसे हम बैंगनी से लाल की तरफ जाएंगे माध्यम का जो अपवर्तनांक है वो घटता चला जाएगा। पिछले स्लाइड में मैंने आपसे कहा ना, इन दोनों में उल्टा रिलेशन होता है। तो बैंगनी रंग के लिए जो बैंगनी रंग के प्रकाश के लिए जो तरंगदैर्ध्य है वो सबसे कम है, तो इसका अपवर्तनांक सबसे ज़्यादा होगा। लाल रंग के प्रकाश के लिए जो तरंगदैर्ध्य है वो सबसे ज़्यादा है, तो लाल रंग के प्रकाश के लिए जो प्रिज्म है उसका अपवर्तनांक कम होगा, या कोई भी माध्यम हो उसका अपवर्तनांक कम होगा। उसके बाद जैसे जैसे हम बैंगनी से लाल की तरफ जाएंगे, जो ये विचलन है, ये डेल्टा मतलब विचलन, विचलन बोल दो या फिर विचलन कोण बोल दो या फिर झुकना बोल दो, मुड़ना बोल दो, ये कम होता चला जाएगा। तो सबसे कम झुकेगा कौन? सबसे कम झुकेगा कौन? रेड। क्योंकि जैसे जैसे हम रेड की तरफ जाएंगे देखो डेल्टा जो है घटता जा रहा है, यानी कि विचलन कोण जो है वो घटता जा रहा है, या फिर जो झुकाव है वो कम होता जा रहा है। और सबसे ज्यादा झुकेगा कौन? जो बैंगनी रंग का प्रकाश होगा। तो सबसे कम झुकता है लाल और सबसे अधिक झुकता है बैंगनी। बी हमारा आंसर। श्वेत प्रकाश का कांच के प्रिज्म में प्रवेश करते ही सात घटकों में विभाजित होना डैश कहलाता है। इसे हम लोग बोलते हैं प्रकाश का वर्ण विक्षेपण। डी हमारा आंसर। या तो केवल प्रकाश का विक्षेपण आ जाएगा या फिर प्रकाश का वर्ण विक्षेपण, आंसर बात एक ही है।
यह पाया गया है कि किसी कांच के प्रिज्म द्वारा श्वेत प्रकाश के वर्ण विक्षेपण के दौरान कोई रंग घटक जितना अधिक मुड़ता है, उस रंग घटक के लिए कांच का अपवर्तनांक उतना ही अधिक होता है। तो सही भी है, हम लोगों ने यही तो देखा कि लेमडा और म्यू में उल्टा रिलेशन है। भाई जिसके लिए लेमडा कम होगा उसके लिए म्यू ज़्यादा होगा, और जिसके लिए म्यू ज़्यादा होगा वो ज़्यादा झुकेगा, वो ज़्यादा मुड़ेगा, वो ज़्यादा विचलित होगा, उसके लिए विचलन कोण ज़्यादा होगा। यदि म्यू वाई, म्यू वी और म्यू जी क्रमशः पीले पीले, बैंगनी और हरे प्रकाश के लिए अपवर्तनांक है तो उनके बीच निम्न में से कौन सा संबंध सही है? तो हम लोगों ने अभी क्या देखा, हम लोगों ने ये देखा कि जैसे जैसे हम बैंगनी से लाल की तरफ जाते हैं लेमडा बढ़ता है, डेल्टा घटता है और म्यू भी घटता है। तो हमसे देखो क्या पूछा गया है, म्यू वाई, म्यू वी और म्यू जी। म्यू वाई ये है, म्यू वी ये है और म्यू जी ये है। तो बैंगनी रंग के प्रकाश के लिए अपवर्तनांक सबसे ज़्यादा होगा, देख लो यहाँ पर है, उससे कम होगा हरे रंग के प्रकाश के लिए और उससे कम होगा पीले रंग के प्रकाश के लिए। तो सी हमारा आंसर हो जाएगा। जब एक दूसरे के समानांतर आसमानी और नारंगी प्रकाश को प्रिज्म से गुजारा जाता है तो देखो अगर आसमानी आपको मिल जाए ऑप्शन में आसमानी, तब आप विबग्योर का इस्तेमाल मत करना, तब आप हिंदी में हम इसे बैनी आ पिनाला बोलते हैं, इसका इस्तेमाल करना, ठीक है। देखो यहाँ पर वायलेट है, वायलेट को हम लोग हिंदी में बैंगनी बोलते हैं तो यहाँ पर बैंगनी है, लेकिन यहाँ पर देखो इंडिगो है तो यहाँ पर दूसरे नंबर पर नीला है, और जिसे हम लोग विबग्योर में ब्लू बोलते हैं उसके स्थान पर हिंदी में आसमानी होता है। तो ये हिंदी और इंग्लिश में थोड़ा सा अंतर हो जाता है। तो अगर आसमानी दिख जाए तो आप ये बैनी आ पिनाला का इस्तेमाल करना। हमसे आसमानी और नारंगी दिया हुआ है तो हम लोगों ने जस्ट देखा जैसे जैसे हम यहाँ पर बैंगनी से लाल की तरफ जाएंगे जो अपवर्तनांक है वो घटता चला जाएगा, यानी कि जो झुकाव है वो घटता चला जाएगा। तो आसमानी नारंगी में आसमानी जो है पहले आएगा, तो जो आसमानी रंग की जो किरण है वो अधिक झुकेगी, आसमानी रंग की किरण अधिक झुकेगी। सी हमारा आंसर। त्रिकोणीय प्रिज्म के माध्यम से प्रकाश के वर्ण विक्षेपण के दौरान श्वेत प्रकाश डैश रंगों की पट्टियों में विभाजित विभाजित हो जाता है, विभाजित हो जाता है, सात रंग की पट्टियों में विभाजित हो जाता है। प्रिज्म के माध्यम से श्वेत प्रकाश के गुजरने पर इसका वर्ण विक्षेपण होता है, विचलन कोण डैश होगा, विचलन कोण डैश होगा। तो हम लोगों ने क्या देखा अभी विबग्योर लिख करके, जैसे जैसे हम वायलेट से रेड की तरफ जाएंगे लेमडा इंक्रीज होगा, डेल्टा डिक्रीज होगा, म्यू डिक्रीज होगा। तो लेमडा और डेल्टा में आपसे रिलेशन पूछा है। ये जो डेल्टा है ना, इसको आप विचलन कोण भी बोल दो या झुकाव बोल दो, मुड़ाव बोल दो, विचलन बोल दो, कुछ भी बोल दो चलेगा। तो इन दोनों में क्या है कि उल्टा रिलेशन है।
तरंग दैर्ध्य के व्युत्क्रम अनुपाती, बी हमारा आंसर, एग्जाम का पूछा हुआ सवाल है। वैसे ज़्यादातर सवाल जो है आज के इस वीडियो में वो एग्जाम के पूछे हुए हैं। जब क्रमशः 4500 एंगस्ट्रम, 5400 एंगस्ट्रम, 6000 एंगस्ट्रम तरंग दैर्ध्य वाली प्रकाश किरणें एक प्रिज्म से होकर गुजरती है तो विचलन कोण डैश होगा। एंगस्ट्रम बराबर होता है, यानी कि एक एंगस्ट्रम बराबर होता है दस पे पावर माइनस दस मीटर। तो हम लोगों ने अभी जस्ट रिलेशन देखा, जिसके लिए लैम्डा मिनिमम होगा, जिसके लिए लैम्डा मिनिमम होगा उसके लिए डेल्टा मैक्सिमम होगा। तो लैम्डा मिनिमम कितना है, ये पैंतालीस सौ, चौवन सौ, छः हज़ार, पैंतालीस सौ एंगस्ट्रम। तो डेल्टा मैक्सिमम यानी कि विचलन कोण जो है सबसे ज़्यादा इसके लिए होगा पैंतालीस सौ एंगस्ट्रम वाले प्रकाश के लिए। तो हमारा आंसर बी हो जाएगा। यानी ये जो प्रकाश है जिसकी तरंग दैर्ध्य पैंतालीस सौ एंगस्ट्रम है वो सबसे ज़्यादा झुकेगा। एक त्रिकोणीय कांच के प्रिज्म में डैश होती है, ये भी एग्जाम का पूछा हुआ प्रश्न है। तो पाँच फलक नौ कोड़े हम लोगों ने देखा था ना, आई थिंक पिछले ही पार्ट में। तीन आयताकार फलक, दो त्रिभुजाकार फलक और नौ कोड़े और छह वर्टिसेस। मान लीजिए कि 600 नैनोमीटर औसत तरंगदैर्ध्य वाला एक प्रकाश किरण पुंज हवा से कांच के प्रिज्म पर आपतित होता है और प्रिज्म में प्रवेश करने पर यह विभिन्न रंगों में विभाजित हो जाता है। इसके एक रंग की तरंगदैर्ध्य 380 नैनोमीटर है। इस विशेष तरंगदैर्ध्य के लिए माध्यम का अपवर्तनांक ज्ञात कीजिए। यह माध्यम क्या है? प्रिज्म है। सवाल आपको समझ में आया क्या है? सवाल ये एग्जाम का पूछा हुआ है, रेलवे ग्रुप डी के एग्जाम में पूछा गया था यह सवाल। देखो 600 नैनोमीटर औसत तरंगदैर्ध्य वाला एक प्रकाश किरण पुंज जो है हवा से कांच के प्रिज्म पर आपतित होता है। यानी ये जो 600 नैनोमीटर यानी ये 600 नैनोमीटर औसत तरंगदैर्ध्य वाला जो प्रकाश किरण पुंज है ये प्रिज्म पर आपतित होता है। तो हमें मालूम है कि ये सात रंगों में टूट जाएगा, सात रंगों में टूट जाएगा। अब कहा गया है कि ये जो सात रंग है इसमें से एक रंग का जो प्रकाश है उसके लिए जो तरंगदैर्ध्य है वो है 380 नैनोमीटर। अब सवाल में आपसे ये पूछा गया है कि ये जो रंग का प्रकाश है जिसके लिए तरंगदैर्ध्य 380 नैनोमीटर है उसके लिए प्रिज्म का अपवर्तनांक बताओ। मैंने अभी आपसे क्या कहा कि जो ये जो अपवर्तनांक है और ये जो तरंगदैर्ध्य है इसके बीच में उल्टा रिलेशन है। मैंने आपसे कहा कि माध्यम का जो अपवर्तनांक है ये प्रकाश के तरंगदैर्ध्य पर निर्भर करता है। अलग अलग रंग के प्रकाश के लिए माध्यम का जो अपवर्तनांक है वो अलग अलग होता है। तो इन सातों रंगों के लिए ये जो प्रिज्म का अपवर्तनांक है ये अलग अलग होगा। इसमें से बोला है कि एक रंग है जिसका तरंगदैर्ध्य 380 नैनोमीटर है, उसके लिए प्रिज्म का अपवर्तनांक बताइए कि कितना होगा। तो यहां पर देख लो, mu one by mu two is equal to lambda two by lambda one हो जाएगा। रिलेशन लगा सकते हैं यहाँ से। यहाँ पर देखो म्यू वन क्या हो जाएगा, देखो ये हमारा लेमडा वन है ये हमारा लेमडा टू है, ये हमारा म्यू वन है, ये हमारा म्यू टू है। म्यू वन हमारे पास, म्यू वन जो है एयर का होगा तो यहाँ पर वन हो जाएगा डिवाइडेड बाई म्यू टू हमें चाहिए। लेमडा टू हमारे पास 380 है और लेमडा वन हमारे पास 600 है। यहाँ से म्यू टू हो जाएगा 600 बट्टे में 380, इसको सॉल्व करिए तो 1.58 आएगा, डी हमारा आंसर हो जाएगा। तो एग्जाम में सवाल ये जो रिलेशन है इसके ऊपर भी पूछा गया और ये जो रिलेशन है इसके ऊपर भी पूछा गया। मान लीजिए कि कांच के समबाहु प्रिज्म पर कोई प्रकाश किरण थीटा कोण पर आपतित होती है और इस प्रकार प्रिज्म से गुजरती है, इस प्रकार प्रिज्म से गुजरती है कि प्रिज्म के अंदर अपवर्तित किरण इसके आधार पर समांतर होती है और निर्गत कोण बीटा पर निकलती है। इस स्थिति के लिए निम्न में से कौन सा सत्य है? देखिए, जब ये जो प्रिज्म है ये एक समबाहु प्रिज्म हो जाए, यानी ये सारे एंगल जो है बराबर हो जाए, ये सारे एंगल भी आपस में बराबर हो जाए, 60 डिग्री के बराबर हो जाए। और साथ में ये भी कहा गया है कि प्रकाश किरण जो है प्रिज्म के अंदर अपवर्तन के बाद ऐसे आधार के समानांतर जाती है, ये जो आधार है और ये जो है आपस में समानांतर है। तो ये एंगल बोल रखा है यहाँ पर कि थीटा है और ये एंगल बोल रखा है कि बीटा है, तो इनके बीच में रिलेशन है। तो आप ये डायरेक्ट याद रख सकते हो कि अगर प्रिज्म जो है समबाहु है और प्रिज्म के अंदर अपवर्तित किरण जो है ये आधार के समानांतर है, तो जो आपतित किरण है, सॉरी जो आपतन कोण है और जो ये निर्गत कोण है आपस में बराबर होते हैं। याद करो मैंने आपसे कहा हुआ है कि ये जो आपतन कोण है और ये जो निर्गत कोण है ये आपस में बराबर हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं प्रिज्म के केस में। लेकिन आयताकार स्लैब के केस में ये दोनों एंगल आपस में बराबर होते हैं, लेकिन प्रिज्म के केस में हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं। इस केस में है, ये कौन सा केस है? प्रिज्म समबाहु है और जो अपवर्तित किरण है प्रिज्म के अंदर ये आधार के समानांतर है। तो ये आप डायरेक्ट याद रख सकते हो, अदरवाइज, अदरवाइज क्या है कि मैथ्स वाला आप ज्योमेट्री लगाओ, ये रिलेशन आपको मिल जाएगा, theta is equal to beta. किसी प्रिज्म पर श्वेत प्रकाश आपतित होने पर इसका वर्ण विक्षेपण होता है, इस संदर्भ में सही विकल्प का चयन कीजिए। प्रिज्म में लाल रंग का प्रकाश सर्वाधिक मुड़ता है, गलत हो जाएगा। विबग्योर में हम लोगों ने क्या देखा, लेमडा अगर ज्यादा हो जाएगा तो जो ये डेल्टा है ये कम होगा। प्रिज्म में लाल रंग का प्रकाश सर्वाधिक मुड़ता है, गलत हो जाएगा। बैंगनी रंग का प्रकाश सर्वाधिक मुड़ता है।
तो ये सॉरी गलत है। प्रिज्म में बैंगनी रंग के प्रकाश की चाल सबसे कम होती है। अगर हम म्यू की बात करें तो ये भी घटता चला जाएगा। तो सबसे कम प्रकाश की चाल जो है, हम बोल सकते हैं कि बैंगनी रंग के प्रकाश की चाल सबसे कम है। ऐसा क्यों? क्योंकि म्यू इसका ज़्यादा है। चाहो तो आप यहाँ पर लिख सकते हो, जो प्रकाश की चाल है ये बढ़ती जाएगी, क्योंकि म्यू और प्रकाश के चाल में उल्टा रिलेशन है। तो प्रिज्म में बैंगनी रंग के प्रकाश की चाल सबसे कम होती है, ये बिल्कुल सही है, क्योंकि इसके लिए प्रिज्म का जो अपवर्तनांक है वो सबसे ज़्यादा होगा। बैंगनी रंग के प्रकाश का अपवर्तनांक सर्वाधिक होता है, ये बिल्कुल सही है, इसीलिए चाल सबसे कम होती है। प्रिज्म को सीधा रखे जाने पर बैंगनी रंग सबसे ऊपर होता है और लाल रंग सबसे नीचा होता है, तो यह गलत हो जाएगा। हमें जो स्पेक्ट्रम प्राप्त होता है वो ऐसे प्राप्त होता है, विबग्योर। प्रिज्म को सीधा रखे जाने पर बैंगनी रंग सबसे ऊपर होता है और लाल रंग सबसे नीचे होता है, गलत हो जाएगा। इंद्रधनुष का बनना भी वर्ण विक्षेपण के कारण ही होता है, सही है। तो दो, तीन और पाँच सही है, दो, तीन और पाँच, दो, तीन और पाँच, ये हमारा आंसर। डैश ने सर्वप्रथम सूर्य का स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए कांच के प्रिज्म का उपयोग किया, न्यूटन ने किया। ये जो स्पेक्ट्रम प्राप्त किया था न्यूटन ने किया था सबसे पहली बार सनलाइट का। किसे यह विचार आया कि सूर्य का प्रकाश सात रंगों से मिलकर बना है और कोई भी प्रकाश जो सूर्य के प्रकाश के सदृश स्पेक्ट्रम बनाता है प्रायः श्वेत प्रकाश कहलाता है। न्यूटन को यह सबसे पहली बार विचार आया, न्यूटन को यह विचार आया सबसे पहली बार कि सूर्य का प्रकाश सात रंगों से मिलकर बना हुआ है, क्योंकि उन्होंने स्पेक्ट्रम प्राप्त किया था प्रिज्म का इस्तेमाल करते हुए। और उन्होंने ये भी कहा कि कोई भी प्रकाश जो सूर्य के प्रकाश के जैसा ही स्पेक्ट्रम देता है सात रंगों वाला, उसे हम लोग श्वेत प्रकाश कहेंगे। असत्य विकल्प की पहचान करें। वर्षा के बाद जल की सूक्ष्म बूंदें छोटे प्रिज्म की भांति कार्य करती है, सही है। इंद्रधनुष वर्षा के बाद सदैव सूर्य के विपरीत दिशा में बनता है, यह भी सही है। इंद्रधनुष जल के सूक्ष्म कणों में दिखाई देने वाला प्राकृतिक स्पेक्ट्रम है। जैसे कि हम लोगों ने अभी देखा प्रिज्म से, प्रिज्म का उपयोग करते हुए हम लोगों ने स्पेक्ट्रम प्राप्त किया, लेकिन जो इंद्रधनुष का बनना है वो प्राकृतिक स्पेक्ट्रम है, नेचुरल स्पेक्ट्रम है। इंद्रधनुष में आठ रंग होते हैं, गलत हो जाएगा, इंद्रधनुष में सात रंग होते हैं। इंद्रधनुष निम्नलिखित घटनाओं का परिणाम है। इंद्रधनुष के निर्माण में कई सारी परिघटनाएं जो है सम्मिलित होती है, जिसमें है अपवर्तन, अपवर्तन, आंतरिक परावर्तन और विक्षेपण। सी हमारा आंसर। निम्नलिखित में से किसके द्वारा अनंत पर स्थित किसी बिंब का प्रतिबिंब अत्यधिक छोटा बनेगा? अगर हम वस्तु को अनंत पर रखते हैं तो प्रतिबिंब का निर्माण जो है फोकस पर होता है और ये अत्यंत छोटा होता है।
अत्यंत छोटा होता है। चाहे अवतल दर्पण हो, चाहे उत्तल दर्पण हो, चाहे अवतल लेंस हो, चाहे उत्तल लेंस हो, सारे के केस में यही होता है। अनंत पर रखोगे फोकस पर बनेगा और बिंदु के आकार का बनेगा, यानी कि अत्यधिक छोटा बनेगा। आपको जल, तारपीन का तेल, बेंजीन तथा किरोसिन दिया गया है। इनमें से किस माध्यम में समान कोण पर तिरछी आपतित कोई प्रकाश सबसे अधिक मुड़ेगी? तो ये रिलेशन होता है भाई, विचलन कोण और म्यू में ये रिलेशन होता है। तो हमारे पास देखो सबसे कम जो, अगर हम म्यू की बात करें तो सबसे कम जो है बी के पास है, उससे ज़्यादा ए के पास हो जाएगा, उससे ज़्यादा सी के पास हो जाएगा और सबसे ज़्यादा डी के पास हो जाएगा। तो अगर हम डेल्टा की बात करेंगे तो ठीक उल्टा बोलो आप, सबसे अधिक मुड़ेगी पूछा है, तो जिस माध्यम का अपवर्तनांक सबसे ज़्यादा होगा उसमें प्रकाश किरण सबसे अधिक झुकेगी, तो बेंजीन हमारा आंसर हो जाएगा। टॉर्च, सर्च लाइट तथा वाहनों की हेडलाइट में बल्ब कहाँ लगा होता है? बल्ब लगा होता है मुख्य फोकस पे, ठीक है, मुख्य फोकस पे, तो परावर्तक के फोकस के अत्यधिक निकट, तो हम बोल सकते हैं अत्यधिक निकट, बी हमारा आंसर हो जाएगा। जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस होता है ना उसके आ, मुख्य फोकस पे, तो यहाँ पर मुख्य फोकस नहीं लिखा हुआ है, फोकस के अत्यधिक निकट लिखा हुआ है, तो यही हमारा आंसर। नेत्र लेंस की फोकस दूरी में वृद्धि हो जाती है जब नेत्र की पेशियाँ, जब नेत्र की पेशियाँ शिथिल होती है, जब नेत्र की पेशियाँ शिथिल होती है तो लेंस पतला हो जाता है और लेंस की फोकस दूरी जो है बढ़ जाती है। और जब जो सिलरी मसल्स हैं, जो पक्षमाभी पेशियाँ हैं, वो सिकुड़ती है तो लेंस जो है मोटा हो जाता है और जो फोकस दूरी है वो घट जाती है, जो फोकस दूरी है वो घट जाती है। तो शिथिल होती है तथा नेत्र लेंस पतला हो जाता है, ये हमारा आंसर। जब प्रकाश नेत्र में प्रवेश करता है तो अधिकांश अपवर्तन कहाँ होता है? अधिकांश अपवर्तन कॉर्निया पर होता है, यानी कि स्वच्छ मंडल पर होता है। कॉर्निया को हिंदी में स्वच्छ मंडल कहते हैं। निम्न में से कौन सा पदार्थ लेंस बनाने के लिए प्रयुक्त नहीं किया जा सकता है? लेंस बनाने के लिए हम लोग इस्तेमाल करेंगे पारदर्शी पदार्थ, पारदर्शी पदार्थ का हम लोग इस्तेमाल करेंगे जिससे होकर प्रकाश आर पार जा सके। जल से जा सकता है, कांच से जा सकता है, प्लास्टिक से भी जा सकता है, मिट्टी से नहीं जा सकता है। डी हमारा आंसर, इसका इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो यहाँ पर हमारा सेट नंबर 90 समाप्त होता है। एक से दो पार्ट और आएगा इस चैप्टर के अंदर और ये चैप्टर समाप्त हो जाएगा। Thank you so much.